चंद्रयान तीन मिशन ने हमें चंद्रमा के कई राज बताए। सूर्य के राज जानने आदित्य एल वन निकला हुआ है। अब बारी है समुद्र की गहराई में छिपे रहस्यों को जानने की। भारत जल्द ही समुद्रयान मिशन का ट्रायल शुरू करने जा रहा है। mission समुद्रयान में तीन लोगों को एक स्वदेशी सबमर्सिबल में बिठाकर 6000 मीटर की गहराई तक भेजा जाएगा। इस सबमर्सिबल का नाम मत्स्य 6000 है। मत्स्य 6000 का क्रू समुद्र तल से करीब 6 किलोमीटर नीचे कोबाल्ट, निकल और मैंगनीज जैसी बहुमूल्य धातुओं की खोज करेगा। मत्स्य 6000 को बनाने में करीब दो साल लगे हैं। 2024 की शुरुआत में चेन्नई तट से इसे बंगाल की खाड़ी में छोड़ा जाएगा। समुद्र में इतनी गहराई तक जाना बेहद चुनौतीपूर्ण है। भारतीय वैज्ञानिकों को जून 2023 में हुई टाइटन दुर्घटना का भी ध्यान है। नॉर्थ अटलांटिक महासागर में टाइटैनिक के मलबे तक टूरिस्ट को ले जाने वाला यह सबमर्सिबल फट गया था। उस हादसे के मद्देनजर भारतीय वैज्ञानिक मत्स्य 6000 के डिजाइन को बार बार परख रहे हैं। मत्स्य 6000 को national institute of ocean technology के वैज्ञानिक डेवलप कर रहे हैं। टाइटन हादसे के उन्होंने मत्स्य 6000 के डिज़ाइन, मटेरियल टेस्टिंग, सर्टिफिकेशन और स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स की समीक्षा की है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के सचिव व रविचंद्रन ने हमारे सहयोगी से बात करके बताया कि समुद्रयान मिशन गहरे महासागर मिशन के हिस्से के रूप में चल रहा है। हम 2024 की पहली तिमाही में 500 मीटर की गहराई पर समुद्र का परीक्षण करेंगे। Nickel, cobalt, manganese, hydrothermal sulphide और गैस हाइड्रेट्स की तलाश के अलावा मत्स्य 6000 हाइड्रोथर्मल वेंट और समुद्र में कम तापमान वाले मीथेन रिसने में कीमोसिंथेटिक जैव विविधता की जांच करेगा। मत्स्य 6000 का वजन 25 टन है। इसकी लंबाई 9 मीटर और चौड़ाई 4 मीटर है। एनआईओटी के निदेशक जीएम रामदास ने कहा कि मत्स्य 6000 के लिए 2.1 मीटर व्यास का गोला डिजाइन और विकसित किया गया है, जो तीन लोगों को लेकर जाएगा। गोला 6000 मीटर की गहराई पर 600 बार दबाव का सामना करने के लिए 80 मिमी मोटी टाइटेनियम मिश्र धातु से बना हुआ है। व्हीकल को लगातार 12 से 16 घंटे तक ऑपरेट करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, लेकिन ऑक्सीजन की सप्लाई छियानवे घंटे तक उपलब्ध रहेगी। समुद्रयान मिशन के 2026 तक शुरू होने की उम्मीद है। अब तक केवल अमेरिका, रूस, जापान, फ्रांस और चीन ने ही इंसानों को ले जाने वाले सबमर्सिबल की विकसित की है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।